हेलो फ्रेंड्स मैं रितेस सिविल कॉंट्रक्टर और इंजिनियर स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने चैनल लो कास्ट होम आइडियास में तो दोस्तो मैंने आपको बेसमेंट से रिटेट 2-3 वीडियो बना करके दिखाए हैं और उसमें आपको बहुत सारी जानकारियां दी लेकिन उन जानकारियों में एक जानकारी और भी स्पेसल थी जो मैं आप तक नहीं पहुचा पाया सोचा इस वीडियो के द्वारा मैं जान जिससे कि जो है आप मोटर दौरा जो भी पानी आपका एकत्रित हो उसको आप निकलवा सकते हैं बात्रूम जैसे आप बेस्मेंट बनाते हैं तो जो भी आपका बात्रूम का पानी होगा उसको आप इसमें एकत्रित होगा और मोटर के दौरा उसे बाहर निकाल लिया जाएग आप पिलंबर का वर्क कैसे कराएंगे पिलंबर का वर्क यह मान के चलिए कि बेस्मेंट तो आपका डाउन में हो गया और बाहल जो सीवर लाइन आपके यहां रोट पर पड़ी होगी वो तो उचाई भी पड़ी होगी लेकिन कोसिसे करें कि बीम की कटिंग न करने पड़ें की करने से होता कि क bargaining की होता कि सरीया भी कडियाती और मसाला वी जो बीम पर होता के निकल जाता है जिएकशित्स chopping का कमभर होने का बहुत सौरा चांसेस होता है और ये गलतियां आप लोग बिल्कुल ना करें जब भी आप बेस्मेंट बनवातने हैं और आपको ये जो प्लंबर का वर्क कराना है पानी की निकासी के लिए ये रास्ता सबसे उत्तम है और तो वो इसी तरह आपको कराना पड़ेगा लटकवाना पड़ेगा देखिए ये कनेक्शन है और देखिए पूरा पाइप पूरा पीछे तक गया हुआ है और इसमें जितना भी आपका बात्रूम होगा दो फ्लोर तीन फ्लोर का बात्रूम है और आपका जोड़ना भी जो सीवर लाइन है वो सब इसी तरह से कनेक्शन होकर के बाहर की तरब जाएगी और बस बताना इतना मेरा मकसद था कि जो भी पाइप लाइन आप डलवाते हैं वो जमीन से तो जा नहीं सकती है और उपर से जदी आपको ले जानी है तो आप ऐसा करें कि बिल्कुल इसको जो है बिम बिल्कुल ना काटें और उपर से हैंग पाइप लटकवा करके लेके करके इसी तरह से बंदवा लें क्योंकि पाइप लगाने के बाद जाली बांदने में बहुत दिक्कत होती है थैंक्यू वेरी मच और यदि वीडियो में दी गई जानकारी पसंद है तो चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करना ना भूलें